Hello students, how are you? बच्चों, hindi की कक्षा में आपका स्वागत है। सभी बच्चे अपनी hindi की पुस्तक उमंग, रफ नोटबुक और पेंसिल्स लेकर बैठ जाएं और ध्यानपूर्वक आज का सेशन अटेंड करें। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले पृष्ठ संख्या 32, लेसन नंबर 4, अंतिम परीक्षा निकाल लीजिए। तो आइए आगे की रीडिंग शुरू करने से पहले लेते हैं एक छोटा सा रिकैप। बच्चों, आपने इस पाठ के फर्स्ट पेज में पढ़ा कि महाराज यशोधर ने राजशिल्पी के मृत्यु हो जाने पर योग्य कलाकार के चुनाव का कार्य उन्होंने अपनी पुत्री को सौंपा और नगर में आए अनेक शिल्पियों में से तीन श्रेष्ठ शिल्पी चुन लिए गए और उन्हें किन किन परीक्षाओं से गुजरना पड़ा। आइए देखते हैं किस प्रकार राजकुमारी ने तीनों गुणी शिल्पकारियों में से सर्वश्रेष्ठ शिल्पकारी का चुनाव किया। तो आइए बच्चों, अब इसकी रीडिंग से पहले डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग डिस्कस करते हैं। फर्स्ट पैरा में देखिए, हुनर, हुनर यानी skill, S K I double L, skill. आगे देखिए चुनाव, चुनाव यानी selection, S C L E C T I O N, selection. आगे देखिए बेटा विवशता, व को ई व श त को आ, विवशता यानी मजबूरी। आगे देखिए अंतिम परीक्षा यानी लास्ट टेस्ट। आगे देखिए विजयी, व को ई ज य को ई, विजयी यानी सफल। बच्चों अब नेक्स्ट पैराग्राफ में देखें, एक सी दिखने वाली यानी सेम। आगे देखिए मूर्तियाँ, म को ऊ त को ई की मात्रा ऊपर रेफ य को आ ऊपर चांद बिंदु, मूर्तियाँ यानी statues, S T A T U E S, statues. आगे देखिए स्वयं, आधा स व य के ऊपर बिंदी, स्वयं यानी खुद। अगली पंक्ति में देखिए बेटा वस्त्राभूषण, व आधा स त्र को आ भ को उ श षटकोण अण, वस्त्राभूषण यानी ड्रेस एंड ऑर्नामेंट्स। आगे देखिए बेटा उत्तर, उत्तर यानी आंसर। अगली पंक्ति में देखें दंड, द के ऊपर बिंदी द दंड यानी punishment, P U N I S H M E N T, punishment. आगे देखिए स्वतः, आधा स व त के पीछे विसर्ग, स्वतः यानी खुद। आगे देखिए स्वीकार यानी accept, A double C E P T, accept. तो बच्चों अगले पैराग्राफ में देखें एक दूसरे का मुंह देखने, तो बच्चों यह एक मुहावरा है यानी सोच में पड़ गए। आगे देखिए कक्ष, कक्ष यानी रूम। आगे देखिए मुद्रा, म को उ, द के पैर में र, आ की मात्रा, मुद्रा यानी posture, P O S T U R E posture. आगे देखिए बेटा आभूषण, आ भ को उ, श षटकोण अण, आभूषण यानी गहने। आगे देखिए कपड़ों पर पड़ने वाली सलवटें यानी clothing folds, C L O T H I N G clothing folds, F O L D S folds. Next is भाव। तो बच्चों भाव में आपने देखा भ भालू वाला आएगा, भाव यानी expression, E X P R E double S I O N expression. अंतर, अ के ऊपर बिंदी त र, अंतर यानी difference, D I double F E R E N C E difference. आगे देखिए हार, हार यानी defeat, D E F E A T defeat. आगे देखिए निराश, न को ई र को आ श, निराश यानी सैड। प्रवेश, प्रवेश यानी एंटर, प्र व को ए श, प्रवेश। तो चलिए बच्चों अगले पेज में देखिए असंभव, अ स के ऊपर बिंदी भ व, असंभव यानी इम्पॉसिबल। आगे देखिए बगल, बगल यानी side, S I D E side. Next is पीतल के गमले पर यानी brass planter, B R A double S brass P L A N T E R planter. आगे देखिए पंखुड़ियों, प के ऊपर अंग, ख को उ, र को ई, य को ओ, पीछे बिंदी, पंखुड़ियों यानी petals, P E T A L S petals. आगे देखिए आकृतियों, आ क के पैर में री, त को ई, य को ओ, पीछे बिंदी, आकृतियों यानी images, I M A G E S images. तो बच्चों अंतिम शब्द देखें दोहराई, दोहराई यानी repeated, R E P E A T E D repeated. तो चलिए बच्चों अब रीडिंग शुरू करते हैं। बहुत सोच विचार के बाद राजकुमारी अक्षया ने तीनों शिल्पियों को बुलवाया। जब तीनों आ गए तो राजकुमारी बोली, आप तीनों के हाथों में हुनर है, हर गुण में आप समान हैं, फिर भी राजशिल्पी का पद तो एक ही है, इसलिए एक का ही चुनाव करना हमारी व्यवस्था है। अब एक अंतिम परीक्षा और शेष है, इसमें जो विजयी रहेगा उसे ही राजशिल्पी का पद दिया जाएगा। वह परीक्षा क्या है राजकुमारी जी? एक शिल्पी ने पूछा। तो बच्चों प्रस्तुत पंक्तियों को सुनकर आपने जाना कि तीनों शिल्पकारियों की एक समान गुणवत्ता को देखकर जब राजकुमारी सोच में पड़ गई, तब राजशिल्पी की नियुक्ति के लिए उन्होंने एक और अंतिम परीक्षा देने को कहा। इतना सुनते ही एक शिल्पी ने वह अंतिम परीक्षा जानने की इच्छा प्रकट की। तो चलिए बच्चों आगे की रीडिंग कंटिन्यू करते हैं।
स्वर्गीय राजशिल्पी गुनाकार ने हमारी एक सी दिखने वाली दो मूर्तियां बनाई थी। हम स्वयं भी उन्हीं मूर्तियों जैसे वस्त्राभूषण पहनकर उन मूर्तियों के साथ खड़े होंगे। आपको चार हाथ दूर रहकर यह बताना होगा कि उनमें से हम कहाँ हैं। इसके लिए आप तीनों को समान समय दिया जाएगा। यदि आपका उत्तर सही निकला तो आप विजयी होंगे, यदि गलत निकला तो दंड के भागी होंगे। यदि आपने स्वतः यानी खुद हार स्वीकार कर ली तब ना आपको दंड मिलेगा और ना ही राजशिल्पी का पद। तो बच्चों, आपने सुना इन पंक्तियों में राजकुमारी जी ने अंतिम परीक्षा बताते हुए कहा कि स्वर्गीय राजशिल्पी द्वारा राजकुमारी जी की दो हूबहू मूर्तियां बनाई गई थी। राजकुमारी जी उन मूर्तियों के साथ खड़ी होगी और शिल्पकारियों को थोड़ा दूर रहकर उन मूर्तियों में से राजकुमारी जी को पहचानना होगा। हार जाने पर सज़ा और स्वतः हार मान लेने पर ना ही सज़ा और ना ही राजशिल्पी के पद पर चुनाव। तो चलिए बच्चों, आगे की रीडिंग कंटिन्यू करते हैं। तीनों शिल्पी एक दूसरे का मुंह देखने लगे। यह भला कैसी परीक्षा! पर राजकुमारी जा चुकी थी। कुछ देर बाद पहले एक शिल्पी को कक्ष में जाने को कहा गया। वह कक्ष में पहुंचा तो देखा सामने तीन तीन राजकुमारियां एक ही मुद्रा में खड़ी हैं। एक से कपड़े, समान आभूषण, यहाँ तक कि कपड़ों पर पड़ने वाली सलवटें भी समान थी। चेहरे की एक एक रेखा, भाव, आभूषणों की चमक सब एक सी थी, कहीं कोई अंतर नहीं था। पहले शिल्पी ने बड़ी बारीक नज़र से देखा, परखा, परंतु असली राजकुमारी को नहीं पहचान पाया। अंत में अपनी हार स्वीकार कर वह कक्ष से बाहर आ गया। दूसरे शिल्पी का भी वही हाल हुआ जो पहले शिल्पी का हुआ था। निराश हो अपनी हार मान वह भी कक्ष से बाहर निकल गया। तो बच्चों, आपने सुना राजकुमारी जी की ऐसी परीक्षा को सुनकर तीनों शिल्पी दुविधा में पड़ गए। अंत में एक एक करके कक्ष में गए, जहां राजकुमारी सहित दोनों मूर्तियां वहां पर थी, जिनमें बिल्कुल भी अंतर नहीं था। पहले दोनों शिल्पी हार मानकर निराश होकर कमरे से बाहर आ गए। तो चलिए बच्चों, आगे की रीडिंग कंटिन्यू करते हैं। अब तीसरे शिल्पी की बारी थी। कक्षा में प्रवेश करते ही जब उसकी नज़र तीनों राजकुमारियों पर पड़ी तो वह तभी समझ गया कि इनमें से असली राजकुमारी को खोज पाना असंभव सा है। अचानक उसकी नज़र बगल में रखे पीतल के गमले पर पड़ी, जिसमें गुलाब का पौधा उगा था।
पौधे में तीन चार फूल लगे थे। कुछ सोचकर उसने एक फूल तोड़ा और उसकी पंखुड़ियों को तोड़ तोड़कर फर्श पर गिराने लगा। इस दौरान वह ध्यान से तीनों आकृतियों को देखता जा रहा था। फिर उसने दूसरा फूल तोड़ा, उसे भी इसी तरह नोच नोच कर फर्श पर गिराने लगा। फिर उसने तीसरा फूल तोड़ा और यही क्रिया दोहराई। तो बच्चों, आपने सुना, दोनों शिल्पियों को निराश होकर कमरे से आते देख तीसरा शिल्पी यह तो समझ ही चुका था कि तीनों में से राजकुमारी को पहचानना नामुमकिन है। उसने कमरे में जाते जाते ही एक तरकीब सोच ली और कमरे में जाकर उसने पीतल के गमले में लगे गुलाब के फूलों को बड़ी बुरी तरह नोच नोच कर तोड़ने लगा और साथ ही साथ मूर्तियों के भाव को भी देखता रहा। यह क्रिया उसने दो तीन बार दोहरा दी। तो हाँ तो बच्चों, आपको कहानी सुनकर अवश्य ही मज़ा आ रहा होगा। अब आप आज के पढ़े पाठ को डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग के साथ दोहराना और आगे की कहानी पहले से ही पढ़कर रखना। मैं तो आपको अगली वीडियो में बाकी का पाठ करवाऊंगी ही। तब तक के लिए good bye and stay healthy.